हेलो फ्रेंड्स बजार में ऐसे बहुत सारे महेंगे क्लेंजर उप्योग हैं जो कि हमारे फेस को क्लीन करने का दावा करते हैं जो कि हमारे फेस के लिए बहुत जादा हानी कारिक भी साबित हो सकते हैं क्लेंजर में काफी मात्रा में केमिकल भी मिले होते हैं इसलिए अगर आप उन क्लेंजर से बचा चाहते हैं तो आज ही शुरू कर दीजी नारियल का तेल ऐसा क्लेंजर इस्तेमाद कर जी हाँ आप बिल्कुल ठीक समझी मैं आपको आज डीटेल में बताऊंगी कि एंटी बैक्टिरियल गुन और एंटी आक्सिडेंट से भरा हुआ नारियल तेल किस तरह से हमारे फेस के लिए बहुत अच्छा है नारियल तेल हमारे बालों को तरच्छा बनाता ही है साथ ही साथ अगर हम इसे एक क्लेंजर की रूप में इस्तेमाल करते हैं तो यह हमारे फेस साई डेट स्किन सेल्स को रिमूज पर देता है सारी गंदीगी को हटा देता है और हमारे फेस को एक नई चमक प्रदान करता है नारिल तेल प्रकर्टिक होता है यहां मारी तच्चा से एक धूल मिटी हटाता है मिट कोशिकाओं को दूर करता है साथ ही साथ हमारे फेस को और भी जादा रेटिन बनाता है जिन रड़कियों को कील माँसे की प्रॉब्रम होती है उनके पास यह उपयोग मेरेना बहुत जादा जरूरी है काफी महिलाई नारिल के तेल को ऐस अ क्लेंजर यूज़ करती है इसलिए क्योंकि नारिल के तेल में भारी मात्रा में एंटियोग बुन पाये जाते हैं जो कि उनके फेस को अच्छा तो बनाती ही है ऐसाथ ही साथ उनके फेस का प्येश लेवल भी बराबर बनाए रखती है नारिल के तेल को ऐसा क्लेंजर इस्तमाल करने के लिए बहुत जरूरी है इसके स्टेप्स को फॉलो करना स्टेप नमबर वन नारिल का तेल लीजे उसको थोड़ा सा गरम कर लीजे गरम करने के बाद नारिल के तेल को अपनी दोनों हतेलियों में रगर कर उसको इस तरह से मसले के वो दोनों हतेलियों पे बराबर मातरा में आ जाए Step No.2 उन हतेलियों से अपने फेस की मसाज गोलाई में करें और मसाज तक तक करें जब तक सारा तेल आपके फेस पे सोख न जाए Step No.3 है सूखने के 10 मिनद तक उस तेल को ऐसे ही रहने दे और उसके बाद एक तोलिया लेकर उसे गरम पानी में भीगोए और उसके बाद उसे निचोड़ने के बाद उस भीगे हुए तोलिये से अपने फेस को साफ करें और फिर 10 मिन तक ऐसे ही छोड़ दे Step No.4 है अंत में अपने फेस को अच्छे और साफ पानी से दोलीजे इसा करने से आपकी साई डेट स्किन सेंसोरियों हो ही जाएगी साथ ही साथ आपके फेस की सारी गंदगी रूर हो जाएगी और उसमें अंदर से निखार भी आएगा So friends, ये थी वो ट्रिक जिसका इस्तेमार आप नारियर तेल को as a क्लेंजर के रूप में भी कर सकते हैं झाल